नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, पीसीएस 2018 के संबंध में ये समाचार है आज का। आइए जानते हैं कि क्या समाचार है कि याचिका दाखिल करने का निर्णय लिया गया है और किस मैटर से क्या है, आइए देखते हैं। स्केलिंग लागू न करने का है आरोप। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने मंगलवार को पीसीएस 2018 मेंस का रिजल्ट घोषित किया था। कुछ छात्रों ने रिजल्ट में स्केलिंग के नियमों का सही से पालन न करने का आरोप लगाया है। भ्रष्टाचार मुक्ति मोर्चा ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करने का निर्णय लिया है। आयोग ने आरोप को बेबुनियाद बताया है। मोर्चा अध्यक्ष कौशल सिंह का कहना है कि आयोग ने हिंदी भाषा छात्रों के साथ अन्याय किया है। चहेतों को लाभ पहुंचाने के लिए रिजल्ट कई बार संशोधित किया गया है। मोर्चा की ओर से Twitter trend scaling UPPSC mains 2018 troll शुरू किया गया है। इसके जरिए केंद्रीय गृह मंत्री, मुख्यमंत्री और प्रमुख सचिव कार्मिक आयोग अध्यक्ष को रात नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक प्रतियोगी संदेश भेजेंगे। आयोग के सचिव जगदीश का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट के निर्देश का पालन करते हुए स्केलिंग को नियमानुसार लागू किया गया है, लेकिन इसको लेकर अनायास भ्रम न फैलाया जाए। तो देखिए, अब 2018 के लिए लोग अपनी ऐसी मंशा बना रहे हैं कि स्केलिंग को लेकर के हाईकोर्ट में याचिका दाखिल कर, करना चाह रहे हैं। और बाकी कोई भी अपडेट आती है 2018 को लेकर के सूचनाओं के साथ में मैं आप सभी लोग के साथ हमेशा सच्ची और अच्छी खबर के साथ हाजिर हूँ। आपको पता है कि पीसीएस 2018 रिजल्ट देने से पहले ही मैंने आपको थोड़ी देर पहले बता दिया था। मेरी वीडियो का टाइमिंग देख लें और बाकी अन्य जो यूट्यूब की वीडियो का टाइमिंग है उसको देख लें। सबसे पहले मैंने आप सभी लोगों को बताया था, उसके थोड़ी देर बाद रिजल्ट आ गया था। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आप सभी लोग को अच्छा लगे तो अगर आते हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर किया करिए, तब जिससे मैं आप सभी लोगों के लिए और अच्छी और सच्ची खबर ला सकूँ। तो जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।